हलो प्रेंज कैसे हैं आप लोग में उदी और आज का हमारा टॉपिक है कैसे मेमोरी तो यह हमारे प्रोसेसर में जो कैसे मेमोरी होता है यह होता क्या है और हमारे PC में RAM और यह हमारे प्रोसेसर के साथ आता है यह कैसे मेमोरी आपके PC में प्रोसेसर के साथ आता है परफारमेंट्स के सबसे फास्टोड आप्शन है यह होता तो बहुत छोटा है आप जो डाका आपके PC में ज्यादा या फिर फिक्वर्ट लियूस करते हैं वह डाका के तो फिर जब आपका पोजिसर बार-बार वो डाटा मांगता है आपके पोजिसर को रैमिया फिर हाट डिक्स के पास नहीं जाना पड़ता वो डाइरेक्ट कैश मेमोरी से ही वो डाटा इंपुट ले लेता है मैं आपको एक एक जामपल दे के समझाता हूँ मान लीजिए आप एक लाइब्रेडी में लाइब्रेडियर है और आपके लाइब्रेडी में जो रैक में जो बुक्स रखे है वो आपका हाट चाहिए और आपने एक आदमी को रखा है जो आपके ज़रत की हिसाब से रैक से बुक्स आपके पास लिए गया रहा है वो है आपका रैम और आपक लाइबरेरी के सामने आपके सामने जो डेस्क एउस डेस्क में जो ज्रायर से उह है आपका कैश गोली जिसमें कुछ चीज़ों को आप ने डिक्स के ज्वायर में राका है यह होता है आपके प्रोसेसर का कैशे मेमोरी यह कैशे मेमोरी तीन तरह के होते हैं लेवल वान लेवल टू लेवल त्री जिसको हम एल लटू एल त्री के नाम से जानते हैं यह एल लटू कैशे मेमोरी आपके प्रोसेसर में ही होता है यह एल्वान और लग अलग तरे से यूज करता है क्योंकि यह एल्वान कैसे में मुरी आपके पोईसर के चिप में ही होता है तो यह L9 cache memory सबसे fast होता है cache memory में उसके बाद L2 cache memory और उसके बाद L3 cache memory Friends यह cache latency क्या होता है हम तो जानते ही है कि cache memory जो store होता है तो तो फिर यह बार बार frequently change भी होता है मान लीजी आपके प्रोइसर ने आपके cache memory में कूश store किया था लेकिन आपो नहीं है तो फिर जाब आपका प्रोइसर cache memory से उस data को निकालने के लिए रिक्वेश्ट बेजगा तो cache memory में नहीं होगा तो आपका पोईसर को उस डाटा को निकालने के लिए आपके रैम या फिर हाद ड्राइब में उस डाटा को निकालना पड़ेगा तो फिर इसमें ज्यादा समय लगेगा इसको हम कैश लेटेंसी कहते हैं फ्रेंस उमीद है आपको कैशे मेमरी के ऊपर ये वीडियो पसंद आया होगा और ऐसे ही वीडियो आगे भी देखते रहने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को शेयर कीजिए और बेल आइक उनको दबा के नोटिफिकेशन एलेवेल कर दिजिए सुफेंस बाइ